स्वाधीनता सेनानी बेला मित्रा। बेला मित्रा का जन्म 1920 में उत्तर 24 परगना के कोदालिया में हुआ था। बेला मित्रा आज़ाद हिंद फौज की कार्यकर्ता थीं। उनके पिता का नाम सुरेश चंद्र बोस और माता का नाम सुधा बोस था। बेला मित्रा नेताजी सुभाष चंद्र बोस की भतीजी थी। बेला का विवाह आज़ाद हिंद फौज के पूर्व उपाध्यक्ष तथा क्रांतिकारी हरिदास मित्रा से हुआ था। क्रांतिकारी आंदोलन में उनका प्रवेश पारिवारिक स्रोतों से हुआ था। बेला मित्रा आज़ाद हिंद फौज की महिला सेना में 1940 में शामिल हो गईं, जब नेताजी ने रामगढ़ में आयोजित कांग्रेस अधिवेशन को छोड़ दिया। बेला मित्रा बोस उस महिला बल की प्रमुख थीं, जिसे नेताजी ने समझौता विरोधी सम्मेलन के लिए बुलाया था। बेला मित्रा को पूर्वी एशिया से भारत भेजे गए आज़ाद हिंद फौज के टुकड़ियों के संपर्क में रहने और उनकी सुरक्षित लैंडिंग सुनिश्चित करने की ज़िम्मेदारी सौंपी गई थी। जनवरी से अक्टूबर 1944 तक। बेला मित्रा ने कलकत्ता से सिंगापुर तक समाचार प्रसारित किया और सुरक्षित रूप से क्रांतिकारियों तक पहुँच गई। जब बेला मित्रा के पति हरिदास मित्र को गिरफ़्तार किया गया तो उन्होंने कार्य के प्रबंधन का कार्यभार संभाला। बेला मित्रा ने अपने उपयोग के लिए गहने बेचकर श्रमिकों को सुरक्षित लाने और रहने की व्यवस्था की। कई बाधाओं के बावजूद बेला देवी ने लोगों को उड़ीसा के तट पर भेजा और उनके उतरने की व्यवस्था की। 11 सितंबर 1945 को आज़ाद हिंद सेना के कई सदस्यों के साथ हरिदास मित्रा को फांसी देने का आदेश दिया गया था। गांधी जी ने उनकी मृत्युदंड पर रोक लगाने की अपील की। गांधी जी के प्रयासों से डेथ वारंट रद्द हो गया। बेला मित्रा ने आज़ादी के बाद उन्नीस में झांसी की रानी सेवादल का गठन किया। शरणार्थियों के लिए सेवा, विकास कार्यों में आत्मसंयम एक मित्र है। बालीडानकुनी के पास अभयनगर में शरणार्थी पुनर्वास कार्य की और अथक परिश्रम के कारण उनका स्वास्थ्य खराब हो गया। 31 जुलाई उन्नीस सौ बावन को इस महान स्वतंत्रता सेनानी का निधन हो गया। बेला मित्रा के जन्मदिन पर हावड़ा ज़िले के एक रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर बेलानगर कर दिया गया। भारत में किसी भारतीय महिला के नाम पर किसी स्टेशन का नामकरण इतिहास में पहली बार बेला मित्रा के नाम पर हुआ। विश्व हिंदी संस्थान कनाडा से साभार संग्रहित। नमस्कार। वीडियो निर्माण मुरली चौधरी।